Hello my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे perpetual motion machine of first kind and second kind. First of all discuss करते हैं perpetual motion machine of first kind PMM-1, वो मशीन जो कि वॉयलेट करे first law of thermodynamics is known as perpetual motion machine of first kind, यानी कि PMM-1, यानी कि वो ऐसी मशीन जो कि प्रोड्यूस करेगी work without consuming an equivalent amount of energy from the other source, बिना किसी दूसरे सोर्स से एनर्जी लिए वर्क प्रोड्यूस करे। यानी कि ऐसी मशीन इम्पॉसिबल है, अ, बनाना एक्चुअल प्रैक्टिस में, क्योंकि कोई भी मशीन ऐसी नहीं है जो कि एनर्जी खुद से प्रोड्यूस करे। यानी कि ऐसी मशीन इम्पॉसिबल है बनाना जो एनर्जी खुद ब खुद दे। देन आता है perpetual motion machine of second kind, PMM-2, ऐसा डिवाइस जो कन्वर्ट करे जितनी भी हीट एनर्जी है उसको मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करे, यानी कि जितनी हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में कंप्लीट कन्वर्ट करे, PMM-2 बोलते हैं उसको। और यानी कि ये जो PMM-2 मशीन है 100% एफिशिएंट मशीन है और ये है एक्चुअल प्रैक्टिस में इस तरह की मशीन बनाना इम्पॉसिबल है, यानी कि नहीं बना सकते, इम्पॉसिबल है। तो क्या है perpetual motion of second kind, हमने क्या किया, जो सोर्स यानी कि एक T1 टेम्परेचर से हीट को लिया, इंजन में दिया उसको, और जितना हीट दिया है इंजन, लिया है इंजन ने, उतना ही वर्क आउटपुट दे दी, यानी कि कोई भी रिजेक्शन नहीं किया है, लॉसेस नहीं हुए हैं। 0% लॉसेस होना एक्चुअली में इम्पॉसिबल है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लॉसेस ज़रूर होते हैं, चाहे कम हो या फिर ज़्यादा हो, ठीक है। तो एफिशिएंसी अगर देखते हैं perpetual motion of the, uh, second kind की, यानी कि मैक्सिमम, अ, एफिशिएंसी होती है हीट इंजन की, या एफिशिएंसी होती है आउटपुट डिवाइडेड बाय इनपुट, यानी कि यह होता है, अ, जो कि मैक्सिमम वर्क जो मिलेगा डिवाइडेड बाय हीट, अ, सप्लाई। और वर्क क्या मिला हमारे को एज क्यू वन, और हीट सप्लाइड क्या थी क्यू वन, ठीक है। क्या हुआ, जो, जो वर्क जो होता है Q one minus Q two, लेकिन यहाँ पे क्यू टू ज़ीरो क्योंकि हीट रिजेक्शन नहीं हुआ है, तो आ गया हमारा 100%, यानी कि एफिशिएंसी 1 का मतलब ये है कि 100%, ठीक है। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा है, वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you, have a nice day.